मेरा नाम है Saikat, आप देख रहे हैं Tech Rack. तो चलिए शुरू करते हैं। तो यार आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने लैपटॉप के साथ क्या क्या एक्सेसरीज आपको रखना चाहिए जिससे आपका वर्क फ्लो जो है वो इंक्रीज़ होगा और आप काम बहुत ही इफेक्टिवली कर पाएंगे। तो बिना किसी टाइम वेस्ट किए चलते हैं अपने वीडियो पे। और हाँ, उससे पहले अगर आपको मेरा एफर्ट थोड़ा सा भी पसंद आ रहे हैं तो आप इस चैनल को Subscribe कर सकते हैं और वीडियोस को लाइक they सकते हैं और अपना सजेशन से वो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और हाँ, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा ताकि आप कोई भी फ्यूचर अपडेट्स मिस ना करें। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो हमारा सबसे पहले जो गैजेट हमको यूज़ करना पड़ता है अपने लैपटॉप के साथ आज के दिन में वो बहुत ही ज़्यादा कंपलसरी हो गया है, वो है एक एक्सटर्नल Hard Disk. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास है एक एक्सटर्नल Hard Disk, ये है आपका डब्ल्यू डी कंपनी का। और इस एक्सटर्नल Hard Disk का प्राइस मेरे को पड़ा था कुछ छः हज़ार रुपये के आसपास। और इसके साथ आपको एक केबल भी मिल जाता है जिसकी मदद से आप इसको अपने पीसी के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। तो इन सब का लिंक्स जो है वो मैं कोशिश करूंगा आपको डिस्क्रिप्शन में देने का। हालांकि कोई कोई चीज़ें जो है वो मैंने ऑफलाइन मार्केट से ख़रीदा है तो हो सकता है कि उनका लिंक्स मैं ना दे पाऊँ। तो अभी चलते हैं अपने नेक्स्ट गैजेट पे। अभी यार इस गैजेट का मेरे को एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि आपको ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको टू टी बी वाला ही ख़रीदना है, आप वन टी बी वाला भी ख़रीद सकते हैं या फिर आप फाइव हंड्रेड जी बी वाला भी ख़रीद सकते हैं। लेकिन मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा अगर आपका बजट थोड़ा सा भी अच्छा है तो आप वन टी बी वाले के साथ ही एटलीस्ट जाइए, क्योंकि यार फाइव हंड्रेड जी बी जो है वो आज के दिन के हिसाब से बहुत ज़्यादा कम पड़ गया है। आजकल फाइव हंड्रेड जी बी का एक्सटर्नल एच डी डी कोई यूज़ नहीं करता है। एस एस डी हो सकता है कि आप यूज़ करें, लेकिन एच डी डी आज के दिन में फाइव हंड्रेड जी बी का शायद कोई यूज़ नहीं करता है। तो वन टी बी के साथ ही मिनिमम जाइए, नहीं तो आप थोड़ा सा रुक जाइए, आप थोड़ी कुछ सेविंग्स कर लीजिए, उसके बाद आप ख़रीद लीजिएगा, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी हम चलते हैं अपने नेक्स्ट गैजेट पे जो है एक बॉक्स। अभी यार बहुत लोग इसको मेंशन नहीं करते हैं, लेकिन यार ऐसा एक बॉक्स आपको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है जब भी आप कोई भी अपने लैपटॉप को मतलब बहुत ज़्यादा अगर ट्रैवल करते हैं तो आपको लैपटॉप के साथ ऐसा एक बॉक्स बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। इस बॉक्स में बेसिकली क्या है मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर दो पैनल है। यहाँ पर जो ये वाला पैनल है इसमें आप अपने Hard Disk वगैरह रख सकते हैं और जो भी चीज़ आप यहाँ पर रख सकते हैं। और उसके साथ यहाँ पर एक बॉक्स भी है जिसके अंदर आप मतलब डाल के कुछ भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली आप अपने जो भी Pendrive या फिर जो भी आपका कार्ड रीडर वगैरह है वो आप रख सकते हैं, उसके बाद ये सब भी आप रख सकते हैं। तो अभी हम चलते हैं अपने नेक्स्ट गैजेट पे। तो हमारा नेक्स्ट गैजेट लिस्ट में जो है वो है एक कार्ड रीडर। अभी यार ये जो कार्ड रीडर है ये मैंने ऑफलाइन मार्केट से ख़रीदा था, सॉरी, तो ये मैंने ऑफलाइन मार्केट से ख़रीदा था। तो इस कार्ड रीडर का मेरे को कुछ 20 या 30 रुपये पड़ा था, मेरे को ठीक से याद नहीं है। तो ऐसा एक कार्ड रीडर आपके पास ज़रूर होना चाहिए। ये आपको ऑफलाइन मार्केट में मिल जाएगा, मैं आपको ऑनलाइन लिंक्स इसका नहीं प्रोवाइड कर पाऊँगा शायद। तो आप इसको ऑफलाइन मार्केट में कहीं भी जाके 20-30 रुपये में ले सकते हैं। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होता है, अगर आप अपने लैपटॉप को यूज़ करते हैं आपको मैक्सिमम टाइम्स अपने मोबाइल के साथ इंटरेक्शन करने की ज़रूरत पड़ जाता है। तो अभी हम चलते हैं अपने नेक्स्ट गैजेट पे। तो हमारा नेक्स्ट गैजेट है एक Pendrive या फिर एक यूएसबी फ्लैश ड्राइव। तो ये जो Pendrive या फिर यूएसबी फ्लैश ड्राइव मेरे पास जो वर्जन है वो है सैनडिस्क का सिक्सटीन जी बी का, लेकिन आप कोई भी Pendrive यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास और एक है किंगस्टन का थर्टी टू जी बी का, लेकिन वो मेरे दोस्त के पास अभी है तो मैं आपको आज वीडियो में नहीं दिखा पाऊँगा। तो मेरे पास ये दो Pendrive मैं बेसिकली किस लिए यूज़ करता हूँ मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। अभी यार मेरे पास एक Hard Disk है, तो मैं अपना जो मैक्सिमम ट्रांसफ़र वाले काम होते हैं वो मैं Hard Disk से ही करता हूँ, क्योंकि यार उसका स्पीड थोड़ा सा ज़्यादा होता है। लेकिन यार जब आपको कोई भी ऐसा काम करना पड़ता है जिसमें आपको फ्लैशिंग वगैरह करना पड़ता है, फॉर एग्जांपल अगर आपको विंडोज़ इंस्टॉल करना है या फिर आपको कोई भी छोटे मोटे फाइल्स को ट्रांसफ़र करना है जिसमें आपको थोड़ा सा मतलब ऐसा आपको लग रहा है कि इसको अगर मैं Hard Disk दूंगा तो शायद इसमें वायरस घुस जाए या फिर ये सब चीज़ें कुछ हो जाए, तो इन सब कंडीशंस में आप, या फिर ऐसा हो सकता है कि आप नहीं दिखाना चाहते कि आपने Hard Disk में क्या क्या आपने रखा है, आप अपना Hard Disk थोड़ा सा प्राइवेट रखना चाहते हैं, तो यार उन सब कंडीशंस में Pendrive बहुत ही ज़्यादा काम में आ जाता है। तो मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि आप सिक्सटीन जी बी या थर्टी टू जी बी का ही Pendrive ले, आठ जी बी का भी आप ले सकते हैं, लेकिन वो बेयर मिनिमम है, आठ जी बी के नीचे तो आप बिल्कुल मत लीजिएगा, क्योंकि यार आज के दिन के स्टैंडर्ड के हिसाब से मतलब आठ जी बी के नीचे बहुत ज़्यादा एक लो माना जाएगा, मतलब बहुत ज़्यादा वो काम में नहीं आएगा, क्योंकि आजकल जो सेटअप्स है विंडोज़ वाले सेटअप्स है वो भी मतलब बहुत ज़्यादा हो गए हैं, चार पाँच जी बी के हो रहे हैं। तो यार अगर आप फोर जी बी का Pendrive लेंगे तो उसमें शायद ही मतलब ठीक से विंडोज़ इंस्टॉल हो पाए, ये सब प्रॉब्लम्स हो जाता है कभी-कभी। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप आठ जी बी मिनिमम लेके चलिए, लेकिन रिकमेंड होगा कि आप सिक्सटीन जी बी या उससे ऊपर के कोई Pendrive ही ले। तो अभी हम चलते हैं अपने नेक्स्ट गैजेट पे। तो हमारा नेक्स्ट गैजेट जो है वो है आपका OTG cables. तो यहाँ पर मेरे पास दो OTG cables है। एक OTG cable जो है ये आपके USB C type to USB है, और ये जो है ये आपके माइक्रो USB to USB है। तो यार इन दोनों में आप क्या कर सकते हैं कि अपने मोबाइल के साथ डायरेक्टली अपने Pendrive को कनेक्ट कर सकते हैं। अभी यार ये बहुत ही ज़्यादा कभी-कभी ज़रूरत पड़ जाता है, क्योंकि ऐसा नहीं होता है कि हम अपने जो है लैपटॉप को हर जगह लेके घूमेंगे, लेकिन हमारा हमारा फ़ोन को हम हर जगह लेके घूम सकते हैं, और इतना छोटा डिवाइस जो है इसको तो आराम से आप पॉकेट में डाल के घूम सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपको कहीं भी कोई भी फ़ोटो ट्रांसफ़र करने की ज़रूरत पड़ जाए और अभी आप जैसे जानते हैं कि जेंडर वगैरह बंद हो गए, तो अगर आप जियो स्विच वगैरह यूज़ नहीं करते तो आपको इसका ज़रूरत बहुत ज़्यादा पड़ने वाला है। तो मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप ये इनमें से जो जो भी आपके फ़ोन के साथ कॉम्पेटेबल हो, मतलब अगर आपका फ़ोन का चार्जिंग जो है वो माइक्रो यूएसबी से होता है तो आप इस टाइप का एक खरीद लीजिए, ये बीस तीस रुपये में मिल जाएगा अगेन, और इसका प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है, पचास साठ रुपया में शायद आपको मिल जाएगा। तो ये दो थे हमारे नेक्स्ट गैजेट्स। अभी हम चलते हैं अपने नेक्स्ट गैजेट पे। तो हमारा नेक्स्ट गैजेट जो है वो है एक Headphone Splitter. अभी यार ये Headphone Splitter जो है ये मैं एक प्रोडक्टिविटी गैजेट तो नहीं बोलूँगा, लेकिन यार एंटरटेनमेंट गैजेट आप बोल सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप एक ऐसे एरिया में हैं जहाँ पर आपको मतलब आप अगर ज़ोर ज़ोर से आवाज़ से कोई भी चीज़ सुनेंगे तो यार प्रॉब्लम होगा। फॉर एग्जांपल अगर आप लाइब्रेरी में हैं और आपको एक हेडफोन से सुनना है, फॉर एग्जांपल आप चार दोस्त हैं, आप चारों को उस लैपटॉप में जो गाना बज रहा है या फिर जो वीडियो चल रहा है वो उन लोग को सुनना है, तो उस केस में आप क्या करेंगे कि आप ऐसे एक Headphone Splitter ले सकते हैं और Headphone Splitter के दो एंड्स में आप दो हेडफोन्स को लगा सकते हैं और एक एक हेडफोन मतलब चारों दोस्त लगा सकते हैं। तो इस टाइप के यूजर्स कुछ थोड़ा बहुत आ जाता है कभी-कभी, मतलब ये ऐसे बहुत ज़्यादा मैंडेटरी गैजेट तो नहीं है, लेकिन यार एक ऑप्शनल गैजेट के हिसाब से आप रख सकते हैं। अभी हम चलते हैं अपने नेक्स्ट गैजेट पे। तो हमारा नेक्स्ट गैजेट जो है वो है एक Mousepad. तो यार यहाँ पर मेरे पास है एक रेड गियर का Mousepad. ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपके पास यही वाला Mousepad हो, आप कोई भी Mousepad, दुनिया का कोई भी Mousepad आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप ये चीज़ बस ध्यान रखिएगा कि उस Mousepad, Mousepad में जो है वो आपका माउस स्मूथली चलता है। इतना ही अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपके लिए इनफ है और ज़रूरत नहीं है कुछ ध्यान रखने की। अभी हम चलते हैं अपने नेक्स्ट गैजेट पे। तो हमारा नेक्स्ट गैजेट जो है वो है एक वायरलेस माउस और कीबोर्ड का कॉम्बो। अभी यार वायरलेस अगर आप नहीं लेना चाहते हैं तो वायर्ड भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने किस लिए वायरलेस लिया था मैं आपको वो थोड़ा सा बता देता हूँ, क्योंकि यार मुझे क्लटर बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है। लेकिन अगर आपको पैसे थोड़ा सा बचाना है और आपको आपका जो बजट है वो थोड़ा सा टाइट है तो आप वायर्ड वाले होते हैं, क्योंकि यार एक एक्सटर्नल माउस और एक एक्सटर्नल कीबोर्ड होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है आपके, आपके लैपटॉप के साथ, क्योंकि जो है आपके लैपटॉप के साथ कभी भी ऐसे कीज़ नहीं आएंगे जो आपके मैकेनिकल होंगे, तो आपके हमेशा मेम्ब्रेन वाले कीज़ आते हैं। तो मेम्ब्रेन वाले कीज़ का क्या होता है कि उनका एक लाइफ स्पैन होता है और वो लाइफ स्पैन रिलेटिवली जो मैकेनिकल कीज़ होते हैं उनसे बहुत कम होता है। तो क्या होता है कि आप अगर बहुत दिन तक अपने कीबोर्ड मतलब अपने लैपटॉप के कीबोर्ड में ही टाइप करते रहेंगे तो हो सकता है कि आपका लाइफ स्पैन ख़त्म हो जाए और आपका लैपटॉप का कीबोर्ड बाद में काम करना बंद कर दे। तो ये सब झमेला से निपटने के लिए आप एक एक्सटर्नल कीबोर्ड और माउस का कॉम्बो हमेशा यूज़ कर लीजिएगा। तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप कुछ हज़ार रुपये से एक हज़ार पाँच सौ रुपये के बीच में ही कोई माउस और कीबोर्ड का कॉम्बो ले, क्योंकि उससे नीचे जो माउस और कीबोर्ड के कॉम्बो होते हैं वो उतने अच्छे नहीं होते हैं। मैं आपको अगर सच में बताऊँ तो। अभी हम चलते हैं अपने नेक्स्ट गैजेट पे। तो हमारा नेक्स्ट गैजेट जो है वो है ये। <laughs> इसमें क्या है चलिए देखते हैं। तो इसमें है एक चश्मा। अभी यार ये चश्मा जो है ये नॉर्मल वाले चश्मा नहीं है, मतलब ये जो है ये एक यूवी प्रोटेक्शन लेंस है। मतलब इसको अगर मैं पहन लूँ, मैं <laughs> मैं बहुत अजीब दिख रहा हूँ मुझे पता है, लेकिन ये अगर मैं पहन लूँ तो कोई भी अगर यूवी रे मेरे आँखों पे आ रहा है तो वो यूवी रे इस चश्मे को पार नहीं कर पाएगा। मतलब ये जो चश्मा है इसका जो लेंस है ये उस यूवी रे को फिल्टर कर देगा और मेरे आँखों तक जो रे पहुंचेगा वो यूवी रेज के बिना होगा। तो मैं ये आपको क्यों रिकमेंड कर रहा हूँ, क्योंकि यार आज के दिन में क्या हुआ है कि सब लोग बहुत ही ज़्यादा लैपटॉप और कंप्यूटर यूज़ करते रहते हैं। तो यार अगर आप 24 घंटे लैपटॉप और कंप्यूटर यूज़ करेंगे तो आपके आंखों में 24 घंटे यूवी रेज पड़ रहा है। तो यार ये चीज़ मतलब आपके आंखों के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो सकता है और ये one of the top priorities है। मैं अगर आपको बताऊं तो मैक्सिमम यूट्यूबर्स जितने मैंने देखे हैं जो must have accessories बताते हैं लैपटॉप्स के लिए, वो ये चीज़ रिकमेंड नहीं करते, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब ये जितने भी चीज़ें मैंने दिखाया, अगर आपके पास एक Hard Disk ना हो फिर भी चलेगा, अगर आपके पास एक एक्सटर्नल कीबोर्ड या माउस ना हो फिर भी चलेगा, वो आप बाद में भी खरीद सकते हैं, लेकिन ये आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आपको ज़रूर खरीदना है। तो इसके साथ आपको एक केस मिल जाता है। बेसिकली मैंने ये लेंस कार्ट से लिया हुआ है, आप लेंस कार्ट के वेबसाइट पे जाके देख सकते हैं। और उसके साथ आपको एक माइक्रोफाइबर क्लोथ भी मिल जाता है जिससे आप इसको क्लीन कर सकते हैं। और बस इतना चीज़ ही मिलता है। तो ये थे मेरे कुछ gadgets जो मैं अपने लैपटॉप के साथ कंटिन्यूसली यूज़ करता रहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप हमारे चैनल को लाइक कर सकते हैं, हमारे वीडियोज़ को लाइक दे सकते हैं। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।